जबकि पाकिस्तान की आर्मी चीफ इस वक्त चीन में बैठे हुए हैं। तारड़ साहब, एक तरफ ये बातें हो रही हैं कि इंडिया जो है उसको तो नेटो मेंबरशिप ऑफर कर रहा है, दूसरी तरफ पाकिस्तान में ये भी चहमगोइयाँ हो रही हैं कि चाइना पाकिस्तान को क्या ऑफर करेगा। और इस वक्त सारे डिफेंस मिनिस्टर जो हैं एससीओ के, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के, वो इंडिया में बैठे हुए हैं और पाकिस्तानी डिफेंस मिनिस्टर और लीडरशिप मुंह सुजा के यहाँ बैठी हुई है। मेरा सवाल इसमें इंपॉर्टेंट ये बनता है कि आज तो दिल्ली में होना चाहिए था, हम इंडिया के साथ मामला जो हमने ख़राब तो हैं ही हैं, हमने बाकी ममालिक के साथ भी अपने ख़राब कर रहे हैं वहाँ पे ना जाके। दूसरा तारड़ साहब, ये भी बात चल रही है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की जो अपोजिशन है वो उसने मुज़ाकरात तो शुरू कर दिए हैं हुकूमत के साथ, लेकिन कई जगह पे मार्शल लॉ की बातें हो रही हैं, कई जगह पे कुछ हो रहा है। सो लेकिन एक अच्छी खबर भी है कि पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो दस अरब डॉलर पे पहुंच गए हैं। वो पता नहीं कहीं कितों उड़ के आए ने, लेकिन यह है कि वो पैसे जो हैं वो कहीं ना कहीं से हुकूमत ने अरेंज कर लिए हैं। So how do you see this scenario sir?
Cheema साहब, आज मैं ज़ाती तौर पे पूछें, आज सुबह से बड़ा एक चीज़ याद आ रही थी, मैं कुछ ब्रिटिश चीज़ें हिस्ट्री के बारे में पढ़ रहा था, तो मुझे खासकर विंस्टन चर्चिल की एक बात याद आई कि जो खिलाफ थे इंडिपेंडेंट इंडिया के, act of India, self governing act जो था, तो उसमें उनकी एक स्टेटमेंट थी कि उन्होंने कहा था इनको आज़ादी देने की, मेरा ख्याल वो फिट पड़ रहा है इस वक्त पाकिस्तान पे कि इनको आज़ादी नहीं देनी चाहिए, they can not govern themselves. आज अगर देखा जाए, जिस कौम के ऊपर कैम्ब्रिज, हार्वर्ड, कोलंबिया, इनकी डिग्रियां काम ना कर रही हों, जिस कौम के ऊपर उनकी वो जिसपे, और फिर उस पर मुझे अल्लामा इकबाल का शेर याद आ जाता है कि मर्द नादां पे कलाम नरमो नाजुक बेअसर। आज देखें, आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्पीच की कि आठ मिनट में आठ जमानतें, और हमारे साथ हमारे साथ सौतेली मां वाला रवैया। दूसरे सियासतदानों को कहा जा रहा है कि आपस में बैठकर बात करें, और खुद दो जज जो दोनों फॉरेन ग्रेजुएट हैं, जो पैदा ही पाकिस्तान को रूल करने के लिए हुए थे, एचिसोनियन, मेरा मकसद ये था एचिसोनियन है, एचिसोनियन से एचिसन कॉलेज से सिर्फ वही बच्चे ग्रेजुएट होते हैं जो पैदा होते हैं पाकिस्तान को रूल करने के लिए, क्योंकि वो ब्रिटिश एजेंटों के ग्रैंड किड्स होते हैं, जो those have served their masters before partition. तो आज अगर वो, मेरा मकसद है कि उनके ऊपर उनकी डिग्रियां भी नाकाम हैं और दूसरों को वो एक ही केस बीमार हो गया ना जी, उनका बीमार सारे केस जिनके जिस सजाए मौत जो फांसियां हो रही, सारे सारे केस कहते बंद कर दो, मैं मेरी तबीयत बुखार है, मेरे सर को दर्द है, लेकिन एक केस नहीं है वो नहीं बंद करना। ये कल की प्रोसीडिंग, एक केस है उसकी, उसको सुनेंगे जिसमें मेरा पर्सनल इंटरेस्ट है, जिसकी मेरी सास साहबा का इंस्ट्रक्शन आ चुकी है, जिसमें मेरी फैमिली मुझे सपोर्ट कर रही है, उस केस को भी नहीं छेड़ना।
और आज फिर चीखे अपना हमारे वज़ीर आज़म साहब, उन्होंने कहा आठ मिनट में आठ जमानते हैं और हमारे साथ सुते। और ये ये देखें, ये हालात सिर्फ एक डिपार्टमेंट का है। पाकिस्तान का हर इंस्टीट्यूशन मॉरली बैंकरप्ट हो चुका है, मॉरली बैंकरप्ट, सिवाय पैसों के, रिश्वत के, फ्रॉड के, दो नंबरी के कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। विंस्टन चर्चिल, आज मेरा मकसद उसकी थ्योरी छिहत्तर साल पहले उसने कहा था, they are not able to self govern themselves. बिल्कुल फिट पड़ रही उनका, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। अब फॉरेन पॉलिसी पे आते हैं, बिल्कुल फॉरेन पॉलिसी भी उसी तरह है। भारत जाने से डॉलर नहीं मिलेंगे इसलिए नहीं जा रहे। भारत से रिलेशनशिप अगर ठीक कर लें तो उससे उसमें डॉलर इन्वॉल्व नहीं है तो नहीं होगा। लेकिन एक आज मैं ये एक बात जरूर, आज एक, एक, एक बड़ा पॉइंट जो जिस तरफ आगे दुनिया जा रही है इस वक्त, इस रीजन के अंदर दो ताकतें, तीन ताकतें जो हैं वो इंटरनेशनल वर्ल्ड स्टेज के ऊपर अपनी पोजीशन के लिए ट्राई कर रही हैं। तीन ताकतें इस रीजन में, भारत, चाइना एंड रशिया, तीनों। इन्होंने हिस्ट्री को चेंज करके रख दिया। हिस्ट्री को चेंज इसलिए करके रख दिया, चाइना की तरक्की का सीक्रेट था कि 50 साल उन्होंने किसी कॉन्फ्लिक्ट को जंग में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन now they are flexing their muscles. आज जो america पिछले 250 साल से कर रहा था, आर्बिट्रेशन, लीडरशिप, लोगों के पकड़ कर लाना, इजराइल और मिस्र का कराना, आपस में मुआहदा कराना, इब्राहिम अकॉर्ड कराना, आज वो रोल चाइना ले रहा है। आज चाइना जो है वो यूक्रेन का मसला भी हल कराने के बारे में सोच रहा है। ईरान और सऊदी अरेबिया का एक हजार साल पुराना मसला हल कराया उन्होंने, बल्कि फलस्तीन और इसराइल का मसले के बारे में दे आर इंटरेस्टेड। अब ये जब दुनिया के साथ करा रहे हैं तो साथ एक और भी चीज हो रही है, जो आपने खुद ही अपने इब्तदाइये में कहा है कि इस वक्त उनके defence ministers they are in India. बारह सेशन हुए हैं उनके चंद दिनों के अंदर, डायलॉग आपस में हुआ है, उसमें से कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुई, लेकिन पॉजिटिविटी निकली जरूर है। मेरा एक क्वेश्चन है, ये मेरे जो लूटर भाई हैं सारे पाकिस्तानी, जो अपनी भारत की दुश्मनी बेचते हैं चाइना के सामने ले जाकर, अगर इंडिया और भारत एक दूसरे के साथ ठीक हो गए तो आप कहां जाएंगे? आप कौन सी पार्टी से को ब्लैकमेल करोगे भाई? आपके बच्चे तो लंदन में भूखे मर जाएंगे, फिर डॉलर किस तरह पहुंचेंगे उनको, पाउंड किस तरह पहुंचेंगे उनको? यहां पे टोरंटो के अंदर जो मेंशन है आपके, वो किस तरह चलेंगे आगे? आपको सोचना चाहिए, आज बैठ के सोचना चाहिए, क्योंकि they are talking about it. सबसे पहले तो बात यह है, मैं उनके, मैं आजाद चौधरी साहब की बात, हमारे जो एक मिनिस्टर थे उनकी बात मैं नहीं बिल्कुल भूल सकता। उन्होंने एक आर्टिकल लिखा था, उन्होंने कहा था कि इन पाकिस्तान को सबक सीखना चाहिए भारत और चाइना की रिलेशनशिप पे। एक दूसरे के साथ जंग भी कर रहे होते हैं, ट्रेड भी कर रहे होते हैं।
लेकिन हमारे सिर्फ एक ही काम करने में तेज है, नफरतें, कदूरतें, ट्रबल्स, शरारतें, ये सारी चीजें। और अब वो नहीं चल रहा, चल नहीं रहा ना। मसला तो ये है, अब आगे मजीद गुंजाइश कोई नहीं है। मैं एक एक चीज पे मैं बड़ा आल ऐलान बोलता रहा हूं, मुझे अफसोस है उस बात पे भी कि मैं कहता रहा हूं, लेकिन हमारी कौन सुनता है। मैं कहता था कि जो जम्मू के अंदर एक हादसा हुआ है, this is an opportunity for Pakistan to come out clean. Bharat अपने दौरे से जाने से पहले, एससीओ में जाने से पहले इनको चाहिए था कि उन चीजों को रिजॉल्व करके जाते, वर्ल्ड स्टेज के ऊपर बताते कि this is new Pakistan, this is new Pakistan. लेकिन उस अपॉर्चुनिटी को भी उन्होंने मिस किया है। उसकी वजह यह है कि हमारे बिलावल भुट्टो साहब जा तो रहे हैं, लेकिन जाने से पहले यहाँ पे स्टेटमेंट उन्होंने दे दी है कि I am just going for SCO, it's not a bilateral talk. एक दौरा जब जाने से पहले ही नाकाम हो जाए तो उसमें जाने का क्या फायदा? अब जाने से पहले ही आपने हथियार फेंक दिए। एक डायलॉग, एक जंग, एक रेस शुरू करने से पहले ही अगर आप अपनी हार तस्लीम कर लें या डिफरेंट डायरेक्शन पे भागना शुरू कर दें तो उस रेस का क्या मकसद? लेकिन मेरी समझ से बाहर है कि उसमें पाकिस्तान का फायदा क्या है। मुझे आज एक बात की बिल्कुल मैं पूछना चाहूंगा किसी इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर किसी एक्सपर्ट से कि पाकिस्तान को भारत के साथ इस वक्त नफरतों और दुश्मनियों में फायदा क्या है, क्या फायदा है? पहले आज से पहले ही होता रहा। मैं मैं पिछले पचहत्तर साल में इस चीज को लाजमी इसका कन्फेशन करूंगा कि पहले पचहत्तर साल ये होता था, मार्शल लॉ का जवाज रखने के लिए भारत से डराया जाता था लोगों लोगों को कहा जाता था कि ओए ਅਸੀਂ ना आए तो उधर उधर जंग हो जानी, उधर उधर टैंक आ जाने, उधर तोपा आ जानी। अब तो दौर ही जंगों का नहीं रहा है। अब पाकिस्तान को किस चीज से डराओगे इन पाकिस्तानियों को? अब तो वो जवाज ही नहीं रहा है। पहले जवाज रखा जाता था कि एक ह्यूज डिफेंस बजट रखने के लिए कि अगर हमारे पास ये टैंक नहीं होंगे तो फिर ये भारत आ जाएगा। आज तो फिर आज तो फिर वो हामिद मीर साहब की स्टोरी बाहर निकल चुकी है कि टैंकों को जंग लग चुका है और हमारे पास डीजल ही नहीं है। तो अब अब आपकी दुश्मनी भारत के साथ क्या फायदा है आपको? और सबसे बड़ी उसको रिटर्न में देखें, अगर ट्रेड शुरू किया जाए उनके साथ, वो अगर ये मान ली जाए बात कि वो रीजनल पावर बन रहे हैं, जो कि वो बाकी बन रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। आपकी आंखें बंद करने से कर लेने से भारत की तरक्की रुक नहीं जाएगी। आपकी उनके साथ नफरत करने से भारत की तरक्की रुक नहीं जाएगी। हाँ, ये जरूर है अगर आप ट्रबल इस रीजन में बनाएंगे, आप खुद भी जलील होंगे, उनकी तरक्की की शायद स्पीड स्लो हो जाए, लेकिन ये रुकेगी नहीं। उनके जो पिछले 10-15 साल का सफर है, दुनिया किताबें लिख रही है उस पर। जिस तरीके जिस तरीके से उन्होंने डिजिटल इंडिया बनाया है 8-10 साल के पीरियड में, जिस तरह मैंने आपको कहा था 80 मिलियन ब्रॉडबैंड से 850 मिलियन ब्रॉडबैंड का इस्तेमाल, और जिस तरीके से वो आगे जा रहे हैं, आगे आर्म्स बेच रहे हैं आईफोन में और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में और दूसरी चीजों में जहां आगे जा रहे हैं, आपको चाहिए ये नफरतों के दरवाजे बंद करके कुछ लर्न करें उससे, एक सक्सेस स्टोरी सामने रख के उसको उससे लर्न करने की कोशिश करें। हाँ, दूसरा एक बात यह है कि आज मैं एक, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने पोल किया है और उसमें उन्होंने जब लोगों से क्वेश्चन किया कि what is the solution of Pakistan, I was shocked the 80% of people they were saying martial law. Martial law is the only remaining solution for Pakistan. क्योंकि इस वक्त जाती तौर पे बताएं कि जो हाइब्रिड लीडर आपने इन्होंने प्रोड्यूस किए हैं, हमारे एस्टेब्लिशमेंट के भाइयों ने जो हाइब्रिड लीडर तैयार किए हैं अपनी गोद से, अपने वतन से, they have failed to lead Pakistan. और इसी एस्टेब्लिशमेंट ने अपने वतन से जो जूनियर जज प्रमोट कराए थे अपनी गोद में बिठा के, they have said to Pakistan we have failed Pakistan. अब मैं समझता हूं that is fundamental reason people are saying कि ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, इन्होंने आप एक्सेप्ट कर। देखिए मोहल्ले के अंदर जब बच्चे बच्चा बाहर बदमाशी करता है, तंग करता है, बच्चियों को छेड़ता है, किसी के दरवाजे पे थूकता है, जो कुछ करता है, तो लोग क्या करते हैं, उसके बाप को आके शिकायत करते हैं। तो आज बयासी आज बाईस करोड़ लोग और दुनिया उसी वालिद को कह रही है कि इनको एक्सेप्ट कर, ये तुम्हारे बगैर तुम्हारे बगैर ये चल नहीं सकते, ये तुम्हारे आवारा बच्चे हैं, इनको एक्सेप्ट करो। आज जिस तरह तारड़ साहब ने कहा है कि दो जूनियर जजों को प्रमोट करने के लिए मुझे बाजवा साहब ने पुश किया था, तो फिर ये हर सिस्टम ही हाइब्रिड हाइब्रिड हर सिस्टम ही दो नंबर है और ये सारी दो नंबर ही की है तो साफ भी खुद करो ना। इस बिल्डिंग की सारी ईंटें आपने खुद लगाई है, तो अब सिस्टम अब ये अब ये इसका छत गिर रहा है, दीवारें गिर रही हैं, तो लोग मिस्त्री से पूछेंगे ना, भाई साहब बहुत उसे ठीक करो, की कितना से। Now that you you need to step up for the one last time if it is possible to fix this country. If it's not, I may say that game is over almost. Our game is almost over. उसकी वजह यह है कोई अदारा ऐसा नहीं बचा जो गंदा नहीं है, कोई ऐसा अदारा नहीं है जिस पे लोगों का एतमाद हो कि ये हमें बचा सकता है, कोई अदारा नहीं। एक सिंगल इंस्टीट्यूशन इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं है जिसके ऊपर ये बाईस करोड़ लोग या दुनिया उम्मीद रख सकती हो कि इसकी वजह से पाकिस्तान बच पाए। हाँ, टूटे फूटे हैं लड़के बच्चे जो ऐसे बच्चे जमूरे कई इस वक्त फिर रहे हैं जो बेरोजगार हैं और उनके हाथों में स्मार्टफोन है और Twitter के पचास पचास अकाउंट है और एक दूसरी दुनिया में रह रहे हैं। बिल्कुल उस्मान बुजदार को दोबारा वो प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं बनना, उस तरह के कई लोग हैं नजर आ रहे हैं। और उनका उनके बारे में जो सर्वे आया है कि बड़े शहरों के अंदर लोअर मिडिल क्लास और अनएम्प्लॉयड बच्चे जो हैं और कई अमीर लोगों के बिगड़े हुए बच्चे जिनको एक्टिविटी चाहिए, जिनकी शुरू एक्टिविटी शाम सात से होती है, शुरू सुबह नौ बजे तक फारग होते हैं बैठे, वो वो सारे के सारे कहते हैं कि जिंदा पीर हैं और वो कहते हैं अब करबला नहीं होने दिया जाएगा। नौज बिल्ला मेरा मकसद है, इनको ये नहीं पता कि इस तरह की बात करना भी गुनाह है। कंपैरिजन करते हैं इसका पता नहीं किस किस के साथ। एक चीज का मुझे दुख है, कहते हैं ये कायदे आजम से भी ज्यादा पॉपुलर है। कहाँ कायदे आजम और कहाँ ये? अभी तो अभी तो दो महीने चार महीने पहले उनकी वाहियात किस्म की ऑडियो लीक हुई थी मियाँ वाली के खातून के साथ। कुछ शर्म किया करो कि किन चीजों को किन के साथ मिला देते हो। उनकी एक बच्ची है बगैर शादी के, जिनको जिसको जिसको ओन जिसको ओन ही नहीं ओन ही नहीं कर रहे। america के अंदर मैं बता रहा हूँ, छत्तीस साल से हूं मैं, अपने बच्चे को एक्सेप्ट ना करना, यहां से कहते हैं you are not man enough, you are not accepting your responsibility, you have brought a child in the world, अब उसके तुम बाप नहीं बन रहे, उसके खर्चे नहीं बर्दाश्त कर रहे हो। तो फिर ये जब वेस्टर्न सिविलाइजेशन के अंदर उसको बुरा समझा जाता है तो आपके तो गुंजाइश ही को नहीं है। तस्बीह भी हाथ तस्बीह हाथ में पकड़ने से आप अमीरुल मोमिनीन थोड़ी बन सकते हैं, बल्कि ज्यादती है इस लफ्ज के साथ कि आप रियासत मदीना और अमीरुल मोमिनीन के भी लफ्ज आप खराब करते हैं। लेकिन चीमा साहब, इस वक्त अगर देखा जाए तो China India they are very close to the breakthrough in the future. मैं मैं समझ रहा हूं क्योंकि उन दोनों ने देख लिया है कि आगे अगर दुनिया की लीडरशिप चाहिए तो कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, टेबल टॉक से होगा, बायलैटरल टॉक से होगा। अगर समझ नहीं आ रही तो हमें नहीं आ रही। मैं समझता हूं बिलावल भुट्टो साहब को चाहिए था कि इस चीज अपॉर्चुनिटी से फायदा फायदा उठाते, पाकिस्तानी गवर्नमेंट अपने आप को साफ करती, वो जो कुछ जम्मू के अंदर हुआ है अपॉर्चुनिटी इसको समझ के, और भारत के साथ रिलेशनशिप ठीक करते और वहां से लर्न करने की कोशिश करते, कॉपी करने की कोशिश करते। नफरतें और दुश्मनियों में आपने अपने आप को जो घर को जला रहे हैं, ये ज्यादती बहुत सख्त ज्यादती। आपसे तो बांग्लादेश भी बहुत आगे जा रहा है, बल्कि अफगानिस्तान के लॉ एंड ऑर्डर के हालात भी बेहतर है, इकानमी भी आपसे बेहतर है। यू आर टचिंग द, वो कहते हैं पस्तियों की, आप पस्तियों से नई नई उसकी जो है गहराइयों में जा रहे हैं। अब आपको लोग गाना, सोमालिया और इस तरह के लफ्ज आपको देना शुरू हो चुके हैं। अगले दिन जो पाकिस्तानी पासपोर्ट की रेटिंग आई है, नीचे से आप तीसरे चौथे नंबर पर हैं और एग्जैक्टली आप, मैं हैरान हूं, यमन भी आपसे ऊपर था। मैं अगले दिन जब रेटिंग देखी तो जब यमन से भी आप नीचे जा चुके हैं तो अब उसके पास, आपके पास मेरा मतलब कितने चांसेस रह चुके हैं। पचहत्तर साल बहुत बड़ा पीरियड, छिहत्तर साल होता है चीमा साहब। लेकिन इस कौम ने 1947 से मजाक शुरू किया, 1947। मैं कल एक इवेंट में था तो मैंने अपनी स्पीच में ये कहा है कि आप जहां आप अभी भी 1947 में खड़े हैं, वो किस तरीके से 1947 में जो पहला पहला डेलीगेशन 1947 के बाद america आया, वो भी कर्जा मांग रहा था, दो बिलियन डॉलर उन्होंने मांगा था। आज भी आप कर्जे मांग रहे हैं, नहीं उन्होंने इमदाद मांगी थी, आज भी आप इमदाद और कर्जे मांग रहे हैं। आप 1947 से आगे चल ही नहीं सके, आपने पाकिस्तान बनाया ही नहीं।
बनाए ही नहीं। और ऐसी ऐसी ज्यादतियां, ऐसे ऐसे लोगों को आपने लीडरशिप में लेकर आए हैं कि मैं उनकी पढ़ता हूं तो वो बेसिक कॉमन सेंस नहीं थी उन लोगों के अंदर। नेशनलिज्म तो बहुत दूर, बहुत बड़ी बात है। और मैं मिन्नतें कर करके मर गया हूं कि nations cannot survive without nationalism. पता नहीं इन पाकिस्तानियों को पाकिस्तान से मोहब्बत करना किसने सिखाना है, पता नहीं बाहर से जाएगा वो। अपने बच्चे बाहर छोड़ आते हैं, फिजिकली डाका मारने जाते हैं, डाका मार के निकल आते हैं। पता नहीं ये प्रोसेस कौन रोकेगा, इस सफर को कौन रोकेगा। मुझे अगले दिन किसी ने बताया कि हमारे सिटिंग जज साहब हैं, सिटिंग जज साहब कहते हैं उनके पोते और दोते की सालगिरह भी वाशिंगटन डीसी और लंदन में मनाई जाती है। मैं हैरान हूं कि दिन दिहाड़े डाके, दिन दिहाड़े डाके वारदातें इतनी दलेरी से करते हैं। जमीर तो बहुत, कोई खौफ खुदा नहीं है, कोई जमीर नहीं है, कोई कुछ नहीं। और पता है लोगों को, पता है लोगों को। इस वक्त आधे जजों के तो वो आपके जुडिशल काउंसिल में इनके खिलाफ रेफरेंस हो चुके हैं, लेकिन कोई परवाह परवाह कौन पूछे इनको? वो कहते जंगल के बादशाह अंडे दें, बच्चे दें, क्या फर्क पड़ता है इनकी। मैं कहता हूं इनकी अपॉइंटमेंटों के बारे में आपका मीडिया क्यों खामोश है?